राज वित मंत्री अन्राग ठाकूर बिलासपूर दौरे पर हैं और यहाँ पर गुमार्वी और बिलासपूर में लोगों की समस्याएं सुनेंगे अन्राग ठाकूर कोटिपूरा में जन जागरन कारेकरम में शामिल होंगे वहीं उसके बाद भूसकलन से प्रभावितक शेत्रों का भी दौरा करेंगे कुठेडा से मोर सिंगी के बीच बनने वाली सड़क का भूमी पूजन भी करेंगे तो बिलासपूर दौरे पर हन्राग ठाकूर और अपने इस दौरे के दौरान कई ऐसे कारेकरम हैं जिसमें की शिर्कत करने वाले हैं एहम माना जाराई की दौरा क्योंकि इस दौरे के दौरान भूसकलन से प्रभावित लोगों से भी मुलाकात करेंगे और इलाके का दौरा करेंगे इसके लावा कुठैड़ा से मुर्च सिंखी के बीच बनने वाली सडक का भूवी पूजन भी करेंगे इसके लावा अगर बात की जाए उनकी दौरे की तो भूसकलन से प्रभावित तक शेतरों का दौरा करेंगे वहीं कोठी पुरा में जन जागरन कारेकरम में भी शामिल होंगे अनराग ठाकूर के इस दौरे को काफी एहम माना जा रहा है मंतरी बनने के बाद पहली बार इस तरीके का एक दौरा कर रहे हैं और इस दौरे का एहम इसली भी माना जा रहा है अनराग ठाकूर बिलासपूर में राजवत मंतरी अनराग ठाकूर का दौरा है इस दौरे को एहम माना जा रहा है गुमारवी और बिलासपूर में लोगों से मुखातिब होंगे लोगों की समस्ताय सुनेंगे वहीं इसके अलावा कोठी पुरा में जन जागरन कारेकरम में शामिल होंगे अनुराग ठाकूर और वहीं मौनसून के चलते भुस्करन से परभावित शेत्रों का धी दौरा करेंगे वहीं कुठेडा से मौर सिंगी के बीच बनने वाली सडक का भुमि पूजन भी अनुराग ठाकूर का दौरा बिलासपूर का है अपने बिलासपूर दौरे के दौरान लोगों से मुखातिब होंगे जन समस्तायां सुनेंगे इसके लावा भूस्क्रन से परभावित लोगों से भी मुराकात करेंगे भूस्क्रन से परभावित इलाके का दौरा करेंगे कोठीपूरा में एक जन जागरन कारेकरम में शामिल होंगे वहीं जिस तरीके के हालात हैं हिमाचल में कि कई जिगों पर भुस्तन हुआ है और भुस्तन से परभावे तो कुछ ऐसे अलाके हैं जहां का कि आज अनराग ठाकुर दौरा करने वाले हैं थेड़ा से मोर सिंखी के बीच बनने वाली सडक का भुवी पूजन भी करेंगे उसके बाद जल्द ही ये सडक बननी शुरू हो जाएगी अनराग ठाकुर के इस दौरे को काफी एहम माना जा रहा है प्राइब को जाएब दौरे के बाद खिर कि अनराग जाएब करना जाएब इस दुरू है